हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 9 Geometry का चैप्टर नंबर 3 जिसका नाम है Triangles। हम लोग इसका Problem Set 3 कर रहे थे, जिसके Lecture 1 में मैंने आपको ये सारे प्रॉब्लम्स एक्सप्लेन किए। आज Lecture 2 में हम लोग इसका क्वेश्चन नंबर 4, 5, 6, 7 एंड 8 करेंगे एंड यहाँ पे Problem Set 3 हमारा खत्म हो जाएगा और ये चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। अगर आपने इसके पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर एक प्लेलिस्ट का लिंक आएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको लाइन वाइज 9th Standard Geometry के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। शुरू करते हैं फोर्थ क्वेश्चन से। तो फोर्थ क्वेश्चन में दिया है, in figure 3.59 point D and E are on side BC। ये साइड BC दिख रहा है, उस पर पॉइंट D और E है, और क्या हो रहा है उसके साथ, such that BD equal to CE, ये BD और CE equal दिया हुआ है, AD equal to AE, ये AD और AE भी इक्वल है। Show that triangle ABD, ये जो छोटा सा टुकड़ा है इधर वो ABD is congruent to triangle ACE, ये Triangle को कॉन्ग्रुएंट है। मतलब आपको ये 1 और 2 ये दोनों Triangle को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। अभी आपको क्लियरली दिख रहा है कि ये वाला साइड और ये वाला साइड इक्वल है एंड ये वाला साइड और ये वाला साइड इक्वल है, ठीक है। तो ये दो Triangle में आपको दो चीजें दी हुई, अगर Triangle को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है तो आपको एक और चीज मिल गई, एक और प्रॉपर्टी मिल गई तो आपका काम हो गया। वो एक प्रॉपर्टी क्या हो सकती है कि या तो ए बी और ए सी भी इक्वल हो जाए, तो ये जो छोटू Triangles हैं दोनों के तीनों साइड कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। याद रखना है बच्चों, डायरेक्ट सोल्यूशन के लिए मत वेट करो, पहले क्वेश्चन देख के सोचो कि इसमें क्या-क्या कर सकते हो, है ना। तो अभी यहां देखो, अगर ये साइड और ये साइड मैंने कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिया तो एस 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 टेस्ट से हो जाएगा काम, या फिर मैं अगर ये वाला एंगल और ये वाला एंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दूं तो एस ए एस टेस्ट से काम हो जाएगा। ओके, तो हम लोग ऐसे इसमें क्या कर सकते हैं वो आपको सोचना है। अब देखो ये दोनों साइड जो कॉन्ग्रुएंट दिया है, ये ये वाले Triangle में भी है, ADE में भी, और ये कौन से टाइप का Triangle दिख रहा है, सिर्फ ADE देखो, ADE एक isosceles Triangle दिख रहा है। अगर ये दोनों साइड कॉन्ग्रुएंट है तो मुझे पता है कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी कॉन्ग्रुएंट आएगा। तो ये वाला एंगल जो दो कॉन्ग्रुएंट है उसको यूज करके इसके और इसके बारे में कुछ रिलेशन मिले तो अपना काम हो जाएगा। ओके, तो इसको पहले हम लोग रफ में सॉल्व करते हैं, ट्राई करते हैं कि ये इसका सोल्यूशन क्या आता है। अभी इसको हम लोग ऐसे ही अल्फाबेट लेटर से नाम दे देंगे, जब एक्चुअल क्वेश्चन करेंगे हम लोग पूरा एंगल का नाम लिखेंगे, ठीक है। अभी तो रफ में सॉल्व कर रहे हैं, तो लेट्स से ये दे दिया एक्स, तो ये भी हो गया एक्स। अब देखो ये एक स्ट्रेट लाइन है, उसके ऊपर ये लाइन डाला है, तो क्या मैं बोल सकता हूँ ये वाला एंगल और ये वाला एंगल लीनियर पेयर है। अगर इसको नाम दे दिया ए और इसको नाम दे दिया बी, तो मैं क्या बोल सकता हूँ एक्स और ए लीनियर पेयर में है, बोल सकता हूँ ना। देखो ऐसे है, तो मैं बोलूंगा एक्स और ए लीनियर पेयर में है तो एक्स प्लस ए हो जाएगा 180 डिग्रीज। ओके, सिमिलरली यहां देख लो स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन के ऊपर एक लाइन बना के दो एंगल के टुकड़े बने, तो ये भी लीनियर पेयर है, तो मैं बोल सकता हूँ एक्स प्लस बी भी क्या आ जाएगा, एक्स प्लस बी भी आ जाएगा 180।
दोनों का वैल्यू 180 है, मतलब दोनों इक्वल है, तो मैं बोल सकता हूं x plus A equal to x plus B, दोनों तरफ x x कैंसिल, क्या बचा a इक्वल टू बी। क्या आ गया देखो, ये वाला angle A is equal to ये वाला एंगल बी, हो गया ना अपना काम। एस ए एस टेस्ट से दोनों Triangle हो गए कॉन्ग्रुएंट। कितना टाइम पास क्वेश्चन था ना, बट जब सोल्यूशन लिखेंगे ना थोड़ा बड़ा आएगा, बिकॉज ये एक्स नहीं लिखने वाला मैं। एक्स देख के बहुत बच्चे डर जाते हैं, हम लोग उसके जगह पे लिखेंगे एंगल ए डी ई, फिर एंगल ए ई डी, फिर ए के जगह पे लिखेंगे angle A D B, B के जगह पे लिखेंगे एंगल ए ई सी, तो सोल्यूशन तो बड़ा आने ही वाला है, लेकिन सोल्यूशन यही स्टेप्स में आएगा। ओके, समझ में आ गया ना, एकदम टाइम पास क्वेश्चन था ना, सब कुछ क्वेश्चन में दिया था, सिर्फ आपको ये एंगल का रिलेशन निकालना था जो हमने बहुत ही इजीली निकाल लिया। ठीक है, चलो सॉल्यूशन लिखते हैं इसका। तो यहाँ पे सबसे पहले गिवन आ जाएगा B D equal to C E and A D equal to A, ये तो दिया हुआ था क्वेश्चन में। प्रूव क्या करना है वो भी दिया हुआ है, triangle A B D congruent to triangle A C E. तो अभी हम लोग इसमें सबसे पहले क्या करेंगे कि ये A D equal to A E ये जो है वो गिवन है। अगर ये गिवन है तो मैं बोल सकता हूँ ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल आ जाएंगे, लिखना पड़ेगा ना। तो ए डी ई ये वाला एंगल इज इक्वल टू ये वाला एंगल ए ई डी। क्यों? isosceles Triangle थ्योरम याद है ना, isosceles Triangle थ्योरम क्या था कि अगर ये दो साइड कॉन्ग्रुएंट है तो उनके ऑपोजिट के एंगल्स भी कॉन्ग्रुएंट होंगे। ठीक है, इसको बेस एंगल्स भी बोलते हैं, काफी लोग इसको बेस एंगल बोलते हैं क्योंकि isosceles Triangle का बेस है ना ये वाला, और बेस पे ये दो एंगल कॉन्ग्रुएंट है। ऑल्सो ये वाला देखो यहाँ पे लीनियर पेयर है, कौन सा angle, A D E and A D B. देखो ये दो एंगल, एक एंगल दो एंगल, दोनों को ऐड करके 180 आना चाहिए। सिमिलरली यहाँ पे इधर देखो ये और ये एंगल, ये भी लीनियर पेयर है, तो क्या नाम है, A D plus A E C, ये देखो ए ई सी, इन दोनों को ऐड करके 180 आना चाहिए। तो इसको नंबर दे दिया 2 और 3, दिख रहा है दोनों इक्वल है, 180 है दोनों का वैल्यू, तो मैं दोनों को सेम इक्वल कर सकता हूं। तो मैंने लिख दिया this is equal to this. Okay, अब यहां पे देखो हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए A D B equal to A E C. ठीक है, हमको ये दोनों बीच में आ रहे हैं, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट हमको पसंद नहीं है, लेकिन ए डी ई और ए ई डी देखो क्या है, ए डी ई और ए ई डी तो इक्वल है, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल है। तो नेक्स्ट स्टेप में मैं ए डी ई के जगह पे ए ई डी लिख सकता हूं ना, देखो ना यहाँ पे लिख के बताना पड़ेगा, ऐसे नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये वाले स्टेप में देखो मैंने इसके जगह पे ये लिख दिया। अब देखो यहाँ पे ए डी और यहाँ पे भी ए डी, तो ये दोनों साइड हो जाएगा कैंसिल। ठीक है, तो यहाँ पे कैंसिल, यहाँ पे भी कैंसिल, तो बचा क्या, A D B equal to A E C. Okay, यहाँ पे फ्रॉम 1 क्यों लिखा, बिकॉज 1 में से ही हमने ए डी ई के जगह पे ए ई डी लिखा है। देखो अब ये होने के बाद तो अपना काम बहुत ईजी हो गया, सब कुछ क्वेश्चन में दिया हुआ था, तो हम लिखेंगे in triangle ABD and triangle ACE, ABD and ACE क्या क्या दिया हुआ है आपको, मैंने बताया कि अभी एस एस टेस्ट से हो रहा है। Segment AD congruent to segment AE, देखो यहाँ पे एडी और ए इक्वल क्यों, बिकॉज गिवन है, तो यहाँ पे लिख दिया गिवन, तो ये एक साइड आ गया। फिर एंगल अब भी हम लोग ने प्रूव किया ADB एंड AEC भी इक्वल है, ये फ्रॉम 4, इसको नंबर 4 दिया देखो यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे फ्रॉम 4 लिख दिया। तो ये दोनों एंगल भी इक्वल है, देखो एस हो गया, एंगल ए हो गया। एक और side segment BD is congruent to segment CE, ये भी क्वेश्चन में दिया हुआ है, देखो BD एंड CE, नाम मैंने ऐसे क्यों लिखा, BD लिखा और एक जगह CE लिखा, BD और EC क्यों नहीं लिखा, लिख सकता हूं क्या, लिख सकता हूं लेकिन नहीं लिखना, क्यों, बिकॉज देखो यहाँ पे अगर मैंने BD लिखा है तो करस्पॉन्डेंस क्या है, अगर यहाँ पे सेकंड लेटर फिर थर्ड लेटर, तो यहाँ पे भी सेकंड लेटर और थर्ड लेटर CE। तो एक साइड एक एंगल और एक साइड, एस ए एस टेस्ट, तो ये वाला Triangle और ये वाला Triangle दोनों congruent by S A S test, यही प्रूव करना था, सिंपल है ना। तो ये सब देखो, ये दिया हुआ था, ये दिया हुआ था, सिर्फ हमने इसमें क्या किया, ये वाला जो एंगल है ना फ्रॉम 4, सिर्फ ये कैलकुलेट किया है यहाँ पे। और ये भी मैंने आपको रफ में बताया कितना सिंपल है ये। तो यहाँ पे क्या हर एक चीज का नाम लिखना पड़ता है, हर एक रीजन देना पड़ता है, इसलिए थोड़ा लेंदी होता है सोल्यूशन, नहीं तो काफी सिंपल है ज्योमेट्री। पूरा प्रूव हो गया, उसके बाद नीचे अपने favourite words hence comma proved full stop हमेशा लिख देना। वो विक्ट्री जैसा फील होता है ना कि अरे वाह हम जीत गए, पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। डन, चलो कॉपी कर लो नोटबुक में। नेक्स्ट करते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन दिया है, in figure 3.6 point S is any point on side QR of triangle PQR। Triangle PQR दिया हुआ है और वहां पे एक S पॉइंट दिया है किस पे, QR के ऊपर, ठीक है। तो ये स्ट्रेट लाइन QR के ऊपर एक पॉइंट S है। Prove that PQ plus QR, PQ plus QR plus RP is greater than 2PS। ये PS को बीच में से कहीं से तो खींच के लाना है, ठीक है। आया समझ में क्या करना है? ये तीनों तो Triangle के साइड है, तीनों का सम किया और आपको बताना है कि वो PS को 2 से मल्टीप्लाई किया उससे बड़ा आएगा। ओके, लग तो सिंपल रहा है, चलो अब इसको सॉल्व करते हैं। PS को लाना है मतलब ये छोटू Triangle और ये वाले छोटू Triangle के साथ खेलना तो पड़ेगा ही, क्योंकि बड़े वाले Triangle में तो PS है ही नहीं, बड़े वाले Triangle में तो PQ, QR और PR है या RP है, ठीक है। तो हमको PS अगर लाना है तो छोटे Triangle के साथ खेलना पड़ेगा। तो चलो देखते हैं छोटे Triangle के साथ खेल के। और इसमें एक और हिंट क्या है कि ये PS यहाँ पे दो बार आ रहा है, ठीक है। तो एक काम करो, सिर्फ ये वाला छोटू Triangle कंसीडर करो PQS, पी क्यू एस में क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि P Q plus Q S is greater than P S? सिर्फ ये वाले Triangle को देखो, इसको देखो ही मत, उसको इग्नोर कर दो। कर सकते हो ना इग्नोर? हाइड करके दिखाने की जरूरत है क्या यार? हर बार हाइड करके दिखाऊंगा तो कब होगा हमारा? हर एक क्वेश्चन को बीस बीस मिनट लगेगा। चलो हाइड करके बताता हूँ। देख लो यहाँ पे सिर्फ Triangle पी क्यू एस देखा तो ऐसे बोल सकते हो क्या, P Q plus Q S is greater than P S. कोई भी Triangle में दो साइड का सम करेंगे तो वो तीसरे साइड से हमेशा बड़ा ही होगा, तो ही Triangle बन सकता है, नहीं तो Triangle बन ही नहीं सकता। तो Triangle तो बना हुआ है, तो ये सच है, ठीक है, इट इज ट्रू। ये हमने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी किया था, सेम प्रॉपर्टी यूज किया था, ठीक है। अब देखो ये, ये वाला छोटू Triangle लिया, इसके बाजू में भी तो एक और Triangle था, उसको कंसिडर करते हैं। ये वाला समझ में आ गया ना? चलो अब इसके बाजू वाला Triangle देखते हैं। अब इसके बाजू में ये Triangle था, Triangle पी एस आर। अब ये वाले Triangle में भी सेम चीज करेंगे, पी एस को एक साइड पे रखेंगे, बाकी दोनों साइड्स देखो आर पी है और दूसरा साइड है एस आर। तो मैं बोल सकता हूं S R plus R P will be greater than P S. Sum of two sides is always greater than the third side. तो आएगा S R plus R P is greater than P S. ठीक है, आया समझ में? अब हम क्या करेंगे, एक तो पूरा Triangle देख लो, कोई जरूरत नहीं है देखने की, लेकिन पूरा Triangle ऐसे आएगा ना। अब हम लोग दोनों को ऐड कर देंगे, ठीक है। ये दोनों इक्वेशन को ऐड कर दो, क्या आएगा, P Q plus Q S plus S R plus R P. ये दोनों देखो ग्रेटर देन ही है, तो यहाँ पे ग्रेटर देन रहेगा और साइड में यहाँ पे क्या आ जाएगा, P S plus P S. Okay, अब देखो पी क्यू आर पी, ये जो बीच में उसके जगह पे क्यू आर चाहिए। Q S plus S R देखो, क्यू एस प्लस एस आर क्या आ जाएगा, क्यू एस और एस आर को ऐड करेंगे तो पूरा क्यू आर मिलेगा, तो आपको मिलेगा P Q plus Q R plus यहाँ पे आ जाएगा R P greater than P S plus P S हो जाएगा टू पी एस। यही तो पूछा था, देखो यहाँ पे हो गया ना प्रूफ अपना, आया समझ में? ये रफ में था, इसको एक्चुअली लिखेंगे तो अपना जो गिवन होता है ना, गिवन टू प्रूफ, वो इतना हो जाता है, बट आपके पास ऑप्शन नहीं है, लिखना तो पड़ेगा ही। बट समझ में आया, सोल्यूशन बहुत सिंपल है, दिमाग सिर्फ इतना ही लगाना है। ओके, चलो इसका सोल्यूशन देखते हैं अब। तो ऐसे आ जाएगा, जो दो रीजंस, जो दो हमने लिखे थे ना स्टेटमेंट, उसमें रीजन ये लिखना पड़ेगा, sum of any two sides of a triangle is greater than the third side. तो जब ये छोटू Triangle लिया पी क्यू एस, तो उसमें P Q plus Q S is greater than P S. फिर जब ये Triangle लिया पी एस आर, दिख रहा है, तो उसमें S R plus R P is greater than P S. दोनों जगह सेम रीजन लिखना है।
फिर दोनों इक्वेशन वन और टू को ऐड कर दिया तो लेफ्ट साइड में जो थे वो लेफ्ट साइड में ऐड हो गए, राइट साइड में जो थे वो राइट साइड में ऐड हो गए, और ये साइन है देखो यहाँ पे दोनों जगह सेम साइन था इसलिए आप ऐड कर पाए। अगर यहाँ पे ये वाला साइन है और यहाँ पे ये वाला है तो आप ऐड नहीं कर सकते, ठीक है। अभी दोनों जगह सेम साइन है इसलिए ऐड कर दिया दोनों को यहाँ पे। ये Q S plus S R देखो, Q S plus S R आ गया क्यू आर। क्यों ऐसा? बिकॉज क्यू एस और आर एक स्ट्रेट लाइन में, तो मैं अगर ये दो छोटे टुकड़ों को ऐड करूंगा तो पूरा क्यू आर मिलता है, और यही हमारा टू प्रूव था, इसलिए हम लोग ने नीचे मस्त लिख दिया hence comma proved full stop. Okay, rough में कैसे तीन लाइन में क्वेश्चन सॉल्व हो गया था, यहाँ पे तीन लाइन में तो ये रीजन आ रहा है और वो भी दो बार लिखना है। हीरो बन के ऐसे मत करना, अच्छा इधर लिखा इधर ऐसे डाल देते हैं, वो करते हैं ना कि सेम, यहाँ पे सेम लिख दिया तो टीचर बोलेगी अच्छा यहाँ पे जीरो डालती हूँ, फिर यहाँ पे भी सेम और टोटल जीरो। चुपचाप पूरा रीजन लिखना वहां पे, लेजीनेस नहीं चाहिए। बहुत बच्चों को देखा है मैंने ऐसे Triangle के इधर टी आर आई लिख देंगे, ठीक है, ऐसे ऐसे नहीं चलता, पूरा लिखना ही पड़ता है आपको। क्यों ऐसा चाहिए कि चार मार्क का अगर क्वेश्चन पूछा है, सिर्फ टी आर आई लिखने के चक्कर में टीचर ने आपका आधा मार्क काट लिया। खाली ट्राई के बाजू में एंगल लिख देते तो बहुत थक जाते क्या। चलो कर लो कॉपी नोटबुक में जल्दी से, नेक्स्ट करते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन में दिया है इन फिगर 3.62, ये वाला figure, segment PT is the bisector of angle QPR। ये PT जो दिख रहा है वो QPR का बाइसेक्टर है, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल देखो सेम जगह क्रॉस दिया हुआ है तो दोनों इक्वल आएंगे, बाइसेक्टर है ना। A line through R intersects ray QP, ये QP को कहां पे इंटरसेक्ट कर रहा है, S पे, तो ये वाला लाइन देखो QP के थ्रू जो रे आ रहा है उसको S पे इंटरसेक्ट कर रहा है। Prove that PS equal to PR, PS equal to PR। अब मुझे ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन में एक इंफॉर्मेशन मिसिंग है। वो इंफॉर्मेशन ये है कि ये जो लाइन है ना, ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है, तो ही आप ये प्रूव कर सकते हो P S equal to P R, नहीं तो प्रूव ही नहीं कर सकते। तो काफी लोग ऐसे लिखते हैं कि कंस्ट्रक्शन लिखेंगे और बोलेंगे let us construct S R parallel P T. आप ऐसे कंस्ट्रक्ट कर नहीं सकते, अगर होगा पैरेलल तो ही आप कंस्ट्रक्ट कर सकते हो ना, ऐसे तो आप रैंडमली इधर एक लाइन बना देंगे और बोलेंगे दिस पैरेलल दिस, ठीक है। तो ये क्वेश्चन में दिया होना चाहिए था कि एस आर पैरेलल पी टी, या तो एकदम एविडेंट होना चाहिए था, क्लियर होना चाहिए था कि ये दोनों लाइंस एक दूसरे को पैरेलल है। तो हम लोग ये कंस्ट्रक्शन करेंगे, बोलेंगे कि let us construct S R parallel P T, क्योंकि हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो ये दो लाइंस पैरेलल है। अब ये दो लाइंस अगर पैरेलल है तो आपको प्रूव करना है P S equal to P R.
अच्छे से देखो, अगर ये लाइन और ये लाइन इक्वल प्रूव करना है, अगर आपने ये वाला एंगल जो है यहाँ पे, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल प्रूव कर दिया ए और बी, तो काम हो जाएगा ना, क्योंकि फिर सिर्फ ये वाला Triangle देखो, ठीक है, ये Triangle isosceles बन जाएगा, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल कॉन्ग्रुएंट है तो ये वाले साइड्स भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे converse of isosceles triangle theorem से। अगर बेस वाले जो एंगल्स है वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो दो साइड्स भी उनके सामने वाली कॉन्ग्रुएंट होती है। यही था isosceles Triangle थ्योरम का कन्वर्स। ओके, तो अभी आपको आपका टू प्रूव चेंज हो गया, आपको P S equal to P R नहीं ढूंढना, आपको प्रूव करना है कि ये ए इक्वल टू बी है। ठीक है, तो ये वाला दो लाइन में हटा रहा हूं, अब मुझे सिर्फ ए इक्वल टू बी बताना है। अब यहाँ पे देख लो, ये वाला एंगल क्या है, ये वाला एंगल है यहाँ पे एक्स और इसको ले लो वाई। ओके, अब अगर ये दो लाइन पैरेलल है तो ये उनका ट्रांसवर्सल हुआ ना। ट्रांसवर्सल क्या होता है, जो दो पैरेलल लाइंस को काटता है, दो लाइंस को काटता है, उसको बोलते हैं ट्रांसवर्सल। तो यहाँ पे देखो ये दोनों लाइन पैरेलल और ये उनका ट्रांसवर्सल क्या बन रहा है, ये एफ दिख रहा है आपको, है ना एफ, और एफ में ये वाले एंगल दिख रहे हैं, ये दोनों एंगल एफ में कॉन्ग्रुएंट होते हैं ना। तो मैं बोलूंगा भाई दोनों लाइन पैरेलल है और ये उनका ट्रांसवर्सल है, तो एक्स और बी जो है वो कॉन्ग्रुएंट आएंगे, तो मैं बोलूंगा एक्स इक्वल टू बी आ गया। फिर वापस देखो ये दोनों लाइन पैरेलल है और ये पी आर भी तो उनको काट रहा है, पी आर भी उनका ट्रांसवर्सल है, क्या बन रहा है देखो जेड बन रहा है, तो जेड के अंदर के एंगल भी तो कॉन्ग्रुएंट होते हैं, ऑल्टरनेट एंगल्स, पहले करस्पॉन्डिंग था अब ऑल्टरनेट, ये ऑल्टरनेट में कौन कौन है देखो अंदर वाई और ए, तो मैं बोलूंगा y is also equal to A, but ये एक्स और वाई तो दोनों इक्वल ही थे, इसको वाई देने की जरूरत ही नहीं थी, यहीं पे एक्स दे देता बिकॉज ये बाइसेक्टर है ना, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल तो इक्वल है, तो अगर एक्स और वाई इक्वल तो ए और बी भी इक्वल, तो मैं बोल सकता हूँ therefore A equal to B. जैसे ही ए इक्वल टू बी हो गया, ये साइड जो है P S will be equal to P R by converse of isosceles triangle theorem. समझा क्या किया हम लोगों ने, ये एंगल का रिश्ता इसके साथ निकाला, ये एंगल का रिश्ता इसके साथ निकाला, एंड ये दोनों तो इक्वल ही थे, तो अगर ये दोनों इक्वल तो ये दोनों भी इक्वल, अगर ये दोनों इक्वल तो ये लाइन इक्वल टू ये line, converse of isosceles triangle theorem. Paplu है ना एकदम। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो इसका सोल्यूशन ऐसे आएगा, आप लोग यहाँ पे गिवन में लिखेंगे P T is the bisector of angle Q P R दिया हुआ है, एंड प्रूव क्या करना है, प्रूव करना है P S equal to P R. मैंने आपको बताया था कंस्ट्रक्शन करने वाले हैं, तो ये टू प्रूव के नीचे ही कंस्ट्रक्शन लिख देना है पहले, और कंस्ट्रक्शन क्या किया हमने, S R parallel to P T. ये डॉटेड लाइंस दिख रही है यहाँ पे, ये डॉटेड लाइंस है मतलब वो लोग चाहते थे कि हम लोग ये कंस्ट्रक्शन का स्टेप लिखें, तो आपको लिखना ही है कंस्ट्रक्शन का स्टेप, टेंशन मत लो, टीचर रॉन्ग नहीं देगी, अलग अलग तरीके से सब लोग ये बताएंगे, ये वाला कैसे भी लिखो, अगर वो सही दिया है तो सही है और ये वाला सही तरीका है, ठीक है, तो आप लिख सकते हैं। इसका प्रूफ कैसे शुरू करेंगे, हमको पता है कि यहाँ पे ऑल्टरनेट एंगल्स करस्पॉन्डिंग एंगल्स है, तो हमने एट्थ स्टैंडर्ड में सीखा था कि जब भी ऑल्टरनेट करस्पॉन्डिंग एंगल्स लिखना है तो हमको पहले लाइंस पैरेलल बताना पड़ेगा एंड फिर उनका ट्रांसवर्सल बताना पड़ेगा। तो पहले मैं देखो यहाँ पे ले रहा हूँ क्यू पी टी and P S R, ये दिख रहा है ये वाला लाइन और ये वाला line parallel, S R parallel P T लिखा हुआ है, एंड लाइन क्यू एस, ये जो लाइन है बड़ा वाला वो उनका क्या है, ट्रांसवर्सल। देयरफॉर मैं बोल सकता हूं कि क्यू पी टी एंड ये एंगल पी एस आर ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है। क्यों? बिकॉज एफ बन रहा है, एफ मतलब करस्पॉन्डिंग एंगल्स। देखो एक्स वाई वो सब लिखना है तो लेट करके फिर एंगल का नाम के आगे एक्स लिखना पड़ेगा, वो सब में चार पांच लाइन और चला जाएगा। तो यहाँ पे मैं सीधा एंगल का नाम लिख रहा हूँ Q P T and P S R, ये दोनों एंगल हो गए कॉन्ग्रुएंट। ठीक है, नेक्स्ट आपको फिर से यही लिखना है, line S R parallel P T, ये लाइन पैरेलल है लेकिन अभी ट्रांसवर्सल कौन है, पी आर। अगर पी आर उनका ट्रांसवर्सल है तो देखो जेड बन रहा है, ये दो लाइन पैरेलल है और ये बीच में ट्रांसवर्सल है, तो ये दोनों एंगल जो है ना टी पी आर और पी आर एस, ये दोनों एंगल भी कॉन्ग्रुएंट आएंगे। क्या रीजन लिखेंगे, ऑल्टरनेट एंगल्स। ठीक है, अब ये दोनों जो एंगल है क्यू पी टी और टी पी आर, ये दोनों तो इक्वल है। क्यों इक्वल है? देखो ना यहाँ पे क्यू पी टी और टी पी आर दोनों कॉन्ग्रुएंट है because P T is the bisector, question में दिया हुआ है P T is the bisector, label भी किया हुआ है। तो हमने बोल दिया कि भाई ये दोनों एंगल जो है वो तो इक्वल है, कॉन्ग्रुएंट है, तो अगर ये दोनों एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है तो ये दोनों भी तो एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट होने चाहिए ना। तो मैंने नीचे लिख दिया कि P S R is congruent to P R S. कहां से? फ्रॉम वन टू थ्री, तीनों यूज किया ना। फिर ये दोनों एंगल अगर कॉन्ग्रुएंट है तो मैं सीधा बोल सकता हूं कि P S equal to P R. क्यों? बिकॉज ये जो Triangle है ना, Triangle पी आर एस, उसमें अगर ये वाला एंगल और ये वाला एंगल कॉन्ग्रुएंट है तो ये साइड और ये साइड कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। Triangle का नाम लिख दूं क्या नीचे? चलो वो लिख देते हैं। तो यहाँ लिख देंगे therefore in triangle P S R P S equal to P R. कौन सा reason? Converse of isosceles triangle theorem. यही प्रूव करने बोला था, इसलिए हम अपने फेवरेट वर्ड्स लिख देंगे नीचे, hence comma proved full stop. ठीक है, तो ये उसका हो गया सोल्यूशन। एक बार पूरा सोल्यूशन अच्छे से देखो। इस क्वेश्चन में हमने एक चीज नहीं की है जो आज तक हमने इसके पहले नहीं की थी। कौन सी वाली? ये कंस्ट्रक्शन वाला जो स्टेप है वो। ओके, तो इस पे ज्यादा ध्यान देना। बाकी सब इसमें ये एट्थ स्टैंडर्ड में हमने किया हुआ है और अभी भी नाइन्थ स्टैंडर्ड में पैरेलल लाइंस के चैप्टर में भी ये वाला पार्ट बहुत बार किया था, सिर्फ वो यूज किया है और ये क्वेश्चन को सॉल्व किया है। चलो कर लो नोटबुक में कॉपी, ये वाला मार्क करके रखना अलग से, एग्जाम में नहीं करना पड़ेगा, लेकिन अब जब रिवाइज करोगे ना आपके नोटबुक में से देख के तो ये वाला पार्ट जरूर देखना। ओके, चलो नेक्स्ट करते हैं। एट्थ क्वेश्चन में दिया है इन फिगर 3.63, ये वाला जो फिगर है, AD is perpendicular to BC। देखो ये AD परपेंडिकुलर टू BC है, मतलब ये वाला एंगल भी 90, ये वाला एंगल भी 90। Segment AE is the bisector of CAB। CAB ये पूरा जो एंगल है उसका बाइसेक्टर कौन है? AE। गलती से AD मत ले लेना, AD परपेंडिकुलर है BC को, और ये जो AE है ना वो एंगल बाइसेक्टर है CAB का, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों इक्वल आएंगे।
ठीक है, अच्छे से देखो, गलती से ये मत ले लेना, ये पूरा एंगल ए ई तक, फिर यहाँ से ए ई से यहाँ तक दोनों इक्वल है, ये और ये दोनों इक्वल है। And C dash E dash D का मतलब सी ई डी तीनों एक ही लाइन पे पॉइंट्स है। Okay, prove that angle D A E, अब ये डी ए ई कौन है भाई, देखो यहाँ पे डी ए ई, ये वाला angle is equal to half into angle C minus angle B, half into angle C minus angle B. भाई क्यों करूं, करना तो पड़ेगा, उसने पूछा इसलिए, लेकिन इतना फालतू में कुछ भी मतलब फिगर बना दिया और उसमें से पूछा है, तो इसमें बहुत मेहनत लगने वाला है, ठीक है, बट है इजी, एक एक स्टेप करके देखना पड़ेगा कि देखो डी ए ई है प्रूव दैट में, तो जबरदस्ती आपको ये एंगल तो कहीं से तो लाना ही है, ठीक है, और ऊपर से सिर्फ वो एंगल नहीं लाना, ये एंगल का रिश्ता ये वाले एंगल और ये वाले एंगल से लाना है, तो थोड़ा तो दिमाग लगने वाला है। और आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ये और ये दोनों इक्वल है। ओके, तो पहले हम लोग इसमें लिख लेते हैं गिवन क्या है, ए डी परपेंडिकुलर बी सी दिख रहा है यहाँ पे, A D perpendicular B C and A E is the bisector of C A B. A E जो है वो ये सी ए बी का बाइसेक्टर, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल आ जाएगा। प्रूव क्या करना है, डी ए ई, ये जो छोटू एंगल है बीच में, इसके और इसके बीच में छोटू एंगल है, it is equal to half of angle C minus angle B. Okay, तो हम लोग एंगल सी और एंगल बी की वैल्यू निकालेंगे, फिर angle C minus angle B solve करेंगे। वो सॉल्व करके हम लोग जबरदस्ती ट्राई करेंगे कि उसमें डी ए ई आ जाए, क्योंकि सी माइनस बी और डी ए ई का रिश्ता चाहिए ना, तो यहाँ पे देखो सी माइनस बी के साथ डी ए ई आना चाहिए। फर्स्ट स्टेप क्या आ जाएगा, ए ई बाइसेक्टर है दिया हुआ है, देखो, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल आना चाहिए, तो हम लोग फर्स्ट स्टेप लिख देते हैं angle C A E, this angle is equal to angle B, B A E. Reason लिखेंगे segment A E bisects angle C A B. आया समझ में? अब हम जबरदस्ती करेंगे किसके साथ, ये वाले एंगल के साथ। एंगल सी और एंगल बी चाहिए ना हमको, तो हम लोग ये वाला एक छोटा Triangle कंसिडर करेंगे, दिख रहा है ये वाला, एंड फिर ये वाला कंसिडर करेंगे। दोनों 90 डिग्री वाले Triangles है, क्योंकि यहाँ पे देखो ये 90 तो ये भी 90। तो पहले मैं ये वाला 90 लेके आपको बताता हूँ कि कैसे आएगा ये। सिर्फ ये वाला Triangle देखो, Triangle ए डी सी, इसमें ऐसे बोल सकता हूं मैं कि 90 डिग्री प्लस ये वाला एंगल ए सी डी प्लस ये वाला एंगल डी ए सी, Triangle के तीनों एंगल को ऐड करेंगे तो 180 आना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे मैंने तीनों एंगल को ऐड करके 180 ले लिया। अब ए डी सी का वैल्यू क्या है, 90 डिग्री। देखो क्वेश्चन में दिया हुआ है ए डी सी है 90 डिग्री, तो ए डी सी की जगह 90 डाल दिया, डी ए सी ऐसे ही, सी ऐसे ही। मुझे एंगल सी का वैल्यू चाहिए तो एंगल सी को एक ही जगह रखा, ये दोनों को उस तरफ भेज दिया, तो 90 उधर जाके माइनस नाइन्टी हो गया, ये डी ए सी भी उधर जाके माइनस डी ए सी हो गया। 180 माइनस 90 आ गया 90, तो एंगल सी का वैल्यू आपको आ गया 90 माइनस डी ए सी।
ओके, तो ये सिर्फ हमने एंगल सी का वैल्यू निकाला है। ऐसे ही हम लोग ये वाला Triangle कंसिडर करेंगे और एंगल बी का वैल्यू निकालेंगे। दोनों चाहिए ना हमको, यहाँ पे दिख रहा है। अभी नेक्स्ट ये वाला Triangle ले लो। ये वाले Triangle में ये वाले लाइन को इग्नोर करना है, उसको हाइड करूं क्या कि समझ में आएगा? इमेजिन कर सकते हो ना कि ये वाला अगर लाइन नहीं है यहाँ पे तो एक एंगल, दूसरा एंगल और तीसरा एंगल, तीन एंगल है ना, तीनों एंगल को ऐड करेंगे तो 180 आना चाहिए। कौन सा Triangle है ये? Triangle ए डी बी। तो मुझे मिलेगा एंगल ए डी बी, ठीक है, फिर एंगल बी ए डी, फिर ये वाला एंगल ए बी डी, तीनों को ऐड करके 180 आना चाहिए। इसका वैल्यू 90 दिया हुआ है, तो देखो यहाँ पे A D B plus B A D plus angle B 180 आना चाहिए। ए डी बी का वैल्यू 90 दिया हुआ है, मुझे एंगल बी का वैल्यू चाहिए। एंगल बी मतलब ये वाला एंगल, हाँ दिख रहा है ना, तो मैं एंगल बी को एक ही तरफ रखूंगा इधर और ये दोनों को उधर भेज दूंगा, तो मुझे मिलेगा 180, ये 90 उधर जाएगा तो माइनस 90, ये बैड उधर जाएगा तो माइनस बैड, 180 माइनस 90 आ जाएगा 90 माइनस बी ए डी। इसको नंबर दे दिया 3, इसको 2 दिया था। ओके, तो आपको एंगल सी का वैल्यू मिल गया, एंगल बी का वैल्यू मिल गया, दिख रहा है यहाँ पे एंगल सी और एंगल बी। तो अभी हम लोग angle C minus angle B निकालेंगे। ओके, तो देखते हैं वो क्या आएगा। अभी तक समझाना क्या किया है, अभी तक मैंने सिर्फ ये बाइसेक्टर दिया था तो ये दोनों एंगल कॉन्ग्रुएंट लिख दिए, एंड ये एक Triangle कंसिडर किया उससे मुझे ये मिला, और ये वाला किया जिससे मुझे एंगल बी का वैल्यू मिला। ठीक है, यहाँ से सी का मिला था, यहाँ से बी का मिला। अब मैं angle C minus angle B का वैल्यू निकालूंगा। यहाँ देख लो, angle C minus angle B करेंगे तो एंगल सी के जगह पे क्या वैल्यू आएगा, 90 माइनस डी ए सी, फिर ये माइनस माइनस एंगल बी के जगह पे आएगा 90 माइनस बी ए डी। कहाँ से आए दोनों वैल्यू, इक्वेशन नंबर 2 और 3 से, तो यहाँ पे निकाल लिया। आप सीधा इसका वैल्यू निकाल रहे हो, क्यों? क्योंकि 2 प्रूव में आपको दिया था angle C minus angle B. ये ब्रैकेट खोलो, माइनस अंदर जाएगा तो माइनस 90, यहाँ पे जाएगा तो minus minus plus B A D, यहाँ पे तो सेम रहेगा। 90 और 90 हो जाएगा कैंसिल, कर दूं कैंसिल, तो ये 90 गया और ये 90 गया, क्या बचा, ये प्लस बी ए डी है तो उसको आगे लिख दिया, माइनस डी ए सी को उसके बाद लिख दिया, तो आपके पास आ गया plus B A D minus D A C. आपको ये नहीं चाहिए, आपको क्या चाहिए, angle C minus angle B, उसके बाद हाफ होना चाहिए उसके साथ, equal to angle D A. ये हाफ अगर कंफ्यूजिंग लग रहा है तो 2 को उधर भेज दो, ठीक है, तो क्या मिलेगा, 2 टाइम्स डी ए, आपको मिलेगा 2 times D A equal to angle C minus angle B. मतलब ये जो आपको रिजल्ट आया है ना यहाँ पे B A D minus D A C, इसमें जबरदस्ती आपको कौन सा एंगल चाहिए, आपको जबरदस्ती क्या चाहिए, angle C minus angle B equal to D A चाहिए ना, तो आपको जबरदस्ती डी ए लाना है, कहीं से भी लाओ लेकिन लाना पड़ेगा। तो हम लोगों ने एंगल एडिशन प्रॉपर्टी यूज किया। क्या किया, ये बी ए डी में अगर डी ए लाना है, बी ए डी देखो यहाँ पे बी ए डी, अगर उसमें डी ए लाना है तो मैं बी ए डी को ऐसा लिख सकता हूँ क्या, बी ए डी को this angle plus this angle लिख सकता हूँ क्या, कर सकते हैं ना। ये एक बड़ा एंगल है, उसमें ये दोनों छोटा एंगल है और ये दोनों छोटे एंगल को ऐड करके ये बड़ा एंगल मिलता है। तो मैंने बी ए डी को लिख दिया B A E plus D A E, तो ये पूरा एंगल मिल जाएगा। तो मैंने बी ए डी को लिख दिया B A E plus D A E, फिर ये माइनस ऐसे ही रखा। डी ए सी में भी आपको डी ए ई चाहिए, डी ए सी देखो ये रहा डी ए सी, जबरदस्ती इसमें ये वाला एंगल लाना है। कैसे लाएंगे? ये बड़े एंगल में से, ठीक है, ये पूरा जो बड़ा एंगल है उसमें से ये छोटा एंगल माइनस कर दो, ये बड़े एंगल में से ये छोटा एंगल माइनस करेंगे तो ये एंगल बचेगा ना डी ए सी। तो मैं डी ए सी को क्या लिख सकता हूँ? डी ए सी को मैं लिख सकता हूँ ये बड़े एंगल में से ये छोटा एंगल माइनस कर दो तो ये एंगल बचेगा। तो क्या आ जाएगा आपको? C A E minus D A E, इसमें से ये निकाल दिया तो आपके पास क्या बचा? डी ए सी। तो मैंने डी ए सी को लिख दिया C A E minus D A E. देखो डी ए सी के जगह पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला पार्ट, पक्का एकदम इमेजिन करना फिगर में तो ही आपको समझेगा। और ये जो प्रॉपर्टी होता है ना उसको एंगल एडिशन प्रॉपर्टी बोलते हैं। मुझे पता है यहाँ पे सब्ट्रैक्शन हो रहा है, लेकिन फिर भी ऐसे ऐसा मत लिखना कि एंगल सब्ट्रैक्शन प्रॉपर्टी, यहाँ पे एडिशन हो रहा है, यहाँ सब्ट्रैक्शन हो रहा है, वो सब एंगल को प्लस माइनस जो भी करोगे उसको एंगल एडिशन प्रॉपर्टी ही बोलते हैं। ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, ये समझना है। फिर ये ब्रैकेट खोल दो, ये तो ऐसे का ऐसा रहा, ये माइनस अंदर गया तो माइनस बन गया, ये माइनस माइनस बन गया प्लस, ठीक है। अब देखो डी ए ई और डी ए ई दो बार आ गया D A E, and B A E और सी ए ई तो इक्वल है, है ना इक्वल, तो ये बी ए ई और सी ए ई यहाँ पे कट जाएगा। तो ये मैंने यहाँ पे कट किया, क्यों कट किया? बिकॉज फ्रॉम वन मुझे पता है कि दोनों इक्वल है, इक्वल होंगे तो दिस माइनस दिस जीरो ही होगा ना, same number minus same number, तो आपके पास बचा D A plus D A which is two D A, यही चाहिए था ना, ये टू को इधर भेजा तो टू डी ए हो जाएगा ना, तो ये मुझे मिल गया टू डी ए, मतलब ये angle C minus angle B का वैल्यू मैंने निकाल लिया टू डी ए ई। ये टू को उधर भेज दो तो ये यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके डिवाइड हो जाएगा। ऐसे भी दे सकते थे लेकिन इससे अच्छा ऐसे लिख दो कि क्वेश्चन में ऐसे ही लिखा है, तो आपको मिल गया D A is equal to half of angle C minus angle B. Question में उल्टा लिखा है, डी ए इक्वल टू लिखा है, सेम होता है, फर्क नहीं पड़ता। ओके, तो हमने प्रूव कर दिया, इसलिए हेंस कॉमा प्रूव्ड। आया समझ में? तो इसमें ये दो चीजें है ना आपने नहीं की है। क्या है नया? ये जो हम लोग वैल्यू निकाल रहे हैं, वैल्यू क्यों निकाला? बिकॉज क्वेश्चन में सी माइनस बी पूछा है। देखो टू प्रूव में डायरेक्टली प्रूव नहीं हो रहा, जैसे आज तक सारे क्वेश्चंस कर रहे थे ना वैसे नहीं हो रहा, आपको वैल्यू निकालना है और वैल्यू निकाल के आपने प्रूव किया। ओके, तो ये है इसका पूरा सोल्यूशन। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि आपने बहुत ज्यादा मैनिपुलेशन किया है इसमें। ये डीएई आपको सीधा मिल नहीं रहा था, आपने जबरदस्ती डीएई लाया है, ठीक है। क्या यूज करके? एंगल एडिशन प्रॉपर्टी यूज करके। वीडियो पॉज करो, अच्छे से इसको एक बार समझो, डायरेक्टली कॉपी करने मतलब अच्छे से समझो कि एक एक स्टेप मैंने क्या किया है इसमें, क्या रीजन लिखा है, क्यों किया है। नहीं समझ आ रहा तो वीडियो रिवाइंड करो, ये क्वेश्चन समझने में टाइम लगेगा क्योंकि ये अच्छा क्वेश्चन है। ऐसे मत सोचो डिफिकल्ट है मुझे तो नहीं आएगा, थोड़ा ट्रिकी है, डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन इतने बड़े आप एल्बर्ट आइंस्टाइन तो हो नहीं कि एक बार देखा और समझ जाएगा। दो तीन बार इसको देखो, नोटबुक में सॉल्व करो, तब जाके आपको समझ में आएगा कि हर एक स्टेप का मतलब क्या है, क्यों किया है, ठीक है। चलो कर लो कॉपी नोटबुक में, तीन चार बार सॉल्व करना है खुद से ये नोटबुक में, दो तीन बार देख के कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, रट्टा मत मारो, रीजन समझना हर एक लाइन का कि क्यों किया है। डन। तो आज का Lecture 2 यहीं पे खत्म करते हैं। आज के Lecture 2 में हमने Problem Set 3 का क्वेश्चन नंबर 4 किया, 5 किया, 6 किया, 7 किया एंड 8 किया, एंड इसी के साथ हमारा Problem Set 3 हो गया खत्म। मैंने दो लेक्चर्स लिए Problem Set 3 के, दोनों लेक्चर्स में आपको ये पूरा प्रॉब्लम सेट खत्म करा दिया। एंड इसी के साथ हमारा चैप्टर नंबर 3 भी खत्म होता है। हमने Geometry के पहले 3 चैप्टर्स कर दिए हैं, Geometry में क्वाड्रिलेटरल्स भी शुरू हो गया है, वो भी आप जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको पता ही है कहाँ पे है, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा आपको। वीडियो पसंद आया लाइक कीजिए, आपके दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी Problem Set 3 अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो थैंक यू, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो, कर लो सब्सक्राइब। इतना डिटेल में आपको कहीं पे भी सोल्यूशन नहीं मिलने वाला, सिर्फ एक दो प्रॉब्लम एक्सप्लेन करके छोड़ देंगे या फिर प्रॉब्लम में शॉर्टकट ले लेंगे। मैं जो आपको लिख के दे रहा हूँ ना, आप एग्जाम में लिख सकते हो, आप एग्जैक्टली सेम सोल्यूशन एग्जाम में लिख सकते हो, क्योंकि हम लोग एक एक लाइन लिखते हैं सारे रीजंस के साथ, ठीक है। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही नेक्स्ट चैप्टर का वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन आए और आपको इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.